हेलो अब्रिवन स्वागत है आपका हरी कॉंपडिशन एकाडमी में आज के इस वीडियो लेक्षर में महिला सुपरवाइजर से रिलेटेड हम लोग कोश्चन्स देखेंगे यह वीडियो लेक्षर दोस्तों 2021 में पूछे गया प्रश्णों कर अधारित है और इनका जो एक व इसा पर यह पर यहां पर आपको देन्कार के इसा अम्हं दोग है तो आपको यहां पर दिया गया तो यहां तो इस format का उपयोग कैसे करें तो उस संख्या के वर्गे के रूप में करें वैसी यहाँ पर फिर से एक format दिया गया इसका उपयोग हम लोग करें x3 के टम्स में और इसका उपयोग हम लोग करें x3 के टम्स में ठीक है तो यहाँ पर कुछ हम लोग को देखिए statement दिया गया एक कथन दिया गया हम लोग को पहले इसको डिकोट करना है तो पहला जो है rectangle या फिर square 8 के रूप में आप देख रहे हैं तो इसका format होगा कि हम लोग 8 का square करें ठीक है हम लोग अगला triangle 2 देख रहे हैं तो triangle 2 का format होता है आप उसका cube करिए बीच में plus का sign है 2 का cube किए फिर minus यहाँ पर देखिए फिर से ultra triangle है और इसी का हम लोग x देख रहे हैं तो यह ठीक है उस संख्या का आप क्या कर दीजिए तो 1 third कर दीजिए solve करेंगे 8 का square आपको 64 मिलेगा 2 का cube आपको 8 मिलेगा और 24 by 3 आपको 8 मिलेगा overall answer आपको हो जाएगा विकल्प D next question यह दिए हम लोग देखें तो यह question कुछ इस प्रकार से दिया जहां पर आप समझ पाते हैं देखिए हमेशा ऐसे कुश्चों में center value को consider करना चीए ठीक तो third center value तो अभी unknown है पूछा गया आपसे तो इस question को आप solve करेंगे तो इन दोनों का आप यहाँ पे योग देख पा 17 का multiply 4 से वही चीज आप यहाँ भी करेंगे 15 और 120 और 9 इंटू 15 तो यह तो आप 15 में 120 जोड़िये या फिर 9 के साथ 15 का गुणा करिये 135 आपका answer होगा वही अगला question यह हम लोग देखें तो यह काफी अच्छा question रहा ठीक तो यह question में आपको देखिए जो question दिया गया ठीक ह हम लोग देखें तो 5, 7, 11, 15, 23 अगला क्या होगा ठीक तो पहले तो आप लोग हमेशा क्लियर करिए कि अभाज्य संख्या प्राइम नंबर का कोई सेरीज है क्या बाकि अभी ऐसा कुछ ठीक नहीं रहे 5 के लिए थे हम लोग लिखें तो दिखें पहले 2 का multiply में 1 प्राइम से लिए और मैंने 1 को add कर दिया यह कितना हो गया 11 तो similar यही प्रक्रिया आगे भढ़ाते गए तो हम लोग को जो सीरीज मिल रहा है देखिए 5, 7, 11, 15, 23 साथ के बाद अगली अभाज्य संख्या 11 होती है इसलिए प्लस 1 किये यहाँ पे आपको मिल गया 23 ग्यारा के बाद आपको मिल जाएगा 27 आपका answer होगा 27 ठीक है यहाँ पे ध्यान दीजेगा यह जो आप देख पा रहे हैं ठीक है 2, 3, 5, 7, 11 और 13 यह सभी के सभी आप हाज यह हैं ठीक है प्राइम नंबर से हैं तो यह कोश्चन इस प्रकार से solve होगा उत्तर हो जाएगा 7, 13, 31, 57 और 13 तो य यह भी प्राइम नंबर से related थे यदि मैं बात करूं साथ की तो सबसे चूटी प्राइम नंबर होती है 2, लिख सकते हैं अब यदि मैं बात करूं यहाँ पे तो 2 का स्क्वाइर होगा और प्लस 2 से जो next consecutive numbers होगा उसका हम लोग add कर देंगे तो हो जाएगा 7 याद रखेगा स सबसे चूटी प्राइम नंबर 2 होती है ठीक है आगे हम लोग देखें तो अगला 13 है तो next प्राइम नंबर 3 और इसके अगली संख्या 4 तो 3 का स्क्वाइर 9 और 4 13 next प्राइम नंबर आप 5 लेते हैं 5 का स्क्वाइर लिए और उसमें 6 add कर दिए तो 5 का स्क्वाइर 25 6 add होगा 31 ठीक सिमिलर आप 7 का स्क्वाइर लिखेंगे 5 के बाद अगला कौन सा होता है जी तो अगला 7 और 7 के बाद next नंबर 8 तो 49 और 8 क्या हो जाएगा 57 फिर आप लिखेंगे 11 और 11 का स्क्वाइर प्लस हम लोग लिखेंगे 12 तो ये 121, 121 और 12 13 next तो 13 का स्क्वाइर और प्लस 14 इ ये आपको मिल जाएगा 183 ठीक है तो आंसर आपको क्या रहेगा 183 ठीक नेक्स्ट आप देखेंगे तियादी 12345678 ठीक 9 तो इनके लिए क्या लिखा गया EDG FIHKJM तो इनको ले करके आपको बताना है कि किसका कूट 1729 4 होगा तो पहले तो 1 की बात होगी देखिए 1 के जग पर क्या है तो यहाँ पर K है ठीक 2 के जगा पर क्या है D है ठीक है similar आप आगे देखेंगे 9 के जगा पर क्या है तो M है और फिर 4 के जगा पर क्या है तो F है तो इस प्रकार हम लोग को जो ठीक है code मिलेगा, वो code मिल जाएगा कौन सा, तो EKDMF, option B, कर सकते हैं, तो हम लोग का answer है, देखिए, इतने question थे, जो reasoning पर बेश थे, ठीक है, फिर हम लोग बात करें, तो समान्य गडित के कुछ प्रशन थे, समान्य गडित के प्रशनों की बात करें, तो पहला question percentage से दिया गय गडित, भौतिकी, और क्या ग्यान, तो हम लोग बात करें, देखो, गडित, भौतिकी, और क्या जिवेग्यान, maths, physics और बायो, इनका जो ratio रहा ये 5 है, ये 7 है, और ये 8 है, तो क्यों ना हम लोग question को ratio के इतन में solve कर लें, question में बोला गया, कि इनको क्रमसा, respectively 40%, 50% और 75% decrease होता है, तो 5 into 140 by 100 हो जाएगा, ratio 50 है, तो 7 into 150 by कितना हो जाएगा, 100, 8 है, तो 175 by 100, देखिए, आप इसको यदि समझ पाते हैं, तो पहले आप लोग क्लियर रखेगा कि प्रतिसत बृद्धी, अर्थात कोई भी संख्या स्वेम में 100% के बराबर होती है, यदि आप बृद् आगे बढ़ते जाएगे, और यदि आप कम ही करते हैं, तो 100 से कम होते जाएगे, ठीक है, तो similar हम लोग इसको ले करके चले, तो अब क्या-क्या cancel हो रहा है, हम लोग cancel कर लेते हैं, तो जब आप cancel करोगे, यहाँ पर क्या-क्या cancel हो जाएगा, देखिए, सब में 100 common है, cancel, ठी क्या-क्या होगा, यदि आप यहीं से लिखना चाहते हो, तो यहीं से आप equate कर सकते हैं, ठीक, मालो मैं इसको ले रहा हूँ, देखो, 7 से, तो यह 7 से 20 बार, यह 7 का 7 cancel, और 7 से 7 2 नी 14 और 7 5 35, अब यदि मैं cancel करोगे 25 से, तो यह 25, यह 25 से 6 बार, और यह 25 से करेंगे तो य चार, दो तिया, 6 और 24, 8, मतलब फाइनल आंसर आपको मिल गया, 2, 3, 4, ठीक है, तो आंसर रहेगा option A, एक बार आप solve करें, ठीक है, question का visualization ज़रूर करें, next question, तो यह mission based question रहा और mission based question जो है, ठीक है, इसको solve करने के लिए पहले तो आपको उस mission की मातरा के बारे में पता होना चीए, दूसरा चीज, mission किससे किससे मिल करके बना है, तीसरी चीज, कि जब आप देखेंगे वहाँ पर, कि mission में कौनसी मातरा घटाई या बढ़ाई जा दिये, तो question को वहीं से सुरू करते हैं, हमारे पास देखिए, mission कितना है, तो हम लोग को बता दिया 15 लिटर, तो में लोग यदि question को सुरू करें, तो question के सुरुवात उसी 15 लिटर से करते हैं, कि हमारे पास पहले 15 लिटर mission रहा, उसमें से आपको दो गस्तु बता दिया, ए इक आपका पानी है, एलकोहल 20% है, तो यदि हम लोग 15 का 20% निकालते हैं, तो क्या लिखते हैं जी 15 गुडित 20 बटा 100, मतब इसको हम लोग solve करेंगे, तो 3 लिटर हमारे पास क्या होगा, एलकोहल होगा, तो 6 बचा कितना लिटर, 12 लिटर, और यदि हम लोग 6 12 लिटर की बात करें तो क्या होगा, पानी होगा, ठीक है, question कि according आगे बढ़ लेते हैं, क्या लिखा question में, कि मिचन में 3 लिटर पानी मिला दिया जाए, तो जब मिचन में 3 लिटर पानी मिलाएंगे देखिए, पानी की मातरा बढ़एगी, कितना हो जाएगा? 15 लिटर, और ये पानी की मात ना तो बढ़ेगी ना तो घटेगी और उसी को फिर से लेते हुए हम लोग question को solve करेंगे कि अब mission में alcohol की प्रतिसत्ता और mission में alcohol की प्रतिसत्ता हम लोग देखें उपर क्या होता है alcohol की मात्रा नीचे नए mission की मात्रा या नए घुल की मात्रा और percentage में convert करने के लिए into hundred solve कर लेते हैं तीन से छे बार फिर से दो से तीन बार और यह कितना पचास overall आप solve करेंगे इसको तो आपको मिल जाएगा 16 सही 2 बटा 3 प्रतिसत्त मैं आपको एक चीज और बता दूँ कि हमारी संस्थान हरी competition academy द्वारा जो मैला सुपरवाइजर का कोर्स है ठीक है ओनलाइन अप्लिकेशन पर नौसुन इन्यान वी रुपे में उपलब्द है ठीक है तो आप यदि पढ़ना चाहते हैं तो वहां से recorded class के माध्यम से आप अपनी पढ़ाई को गति दे सकते हैं कि 110 आमों को बेशने पर 120 आमों का क्रेम उल्यप राप्त होता है 110 आम का बेशने पर बोला गया है selling price की बात हो रही है ठीक है तो फिर 120 आप लिख सकते हैं आम का ठीक क्रेम उल्यप यहां से हम लोग एक ratio ले ले ल equals to 120 upon 110 00 cancel यदि आप ratio के terms में लिखेंगे SP आपको 12 मिल गया CP आपको 11 तो यहां से मिलने वाला लाप प्रतिसत बराबर आप लिख सकते हैं सबसे पहले लाप की रासी तो SP minus CP equals to 1 गड़ना CP पर होती है into 100 आपको final यहां पर मिल जाएगा 100 upon 11 परशन या इसी को हम लोग लिख सक सकते हैं 9 1 by 11 परशन ठीक है तो आपका answer क्या हो जाएगा 9 से एक बटा 11 परतिसत ठीक है तो आप इसका answer ले सकते हैं B ठीक है next question देखो तो next question यह काफी आसान होते हैं यह 6 रफल में कमी या व्रिद्धी से पूछे जाते हैं तो इसमें बोला गया कि किसी व्रिद के त्रिज है आप इसका use करें और कमी अब रिद्धी लिखते कैसे हैं तो x plus y plus xy by 100 बाकि जब जब रिद्धी होगा plus का sign लिखे होगा और जब जब कमी होगा minus का sign ठीक है यहाँ भी आप लिखोगे तो अभी कमी हो रहा है minus 50 फिर से y की value भी minus 50 बात करें 50 और 50 दोनों multiply होंगे दोनों minus में है इसलिए plus और यह value आपको मिल जाएगी 2500 और upon में कितना 100 यहाँ से 00 cancel यह मिल गया हम लोग को 100 और plus कितना 25 overall हम लोग बात करें तो यहाँ भी हो जाएगा minus 75% और minus का sign indicate करता है कि इसको तो कमी को इसलिए answer होगा आपका 75% ठीक है चलिए next question देखते हैं तो यह question दिया ग दिया गया है उसके नीचे तीन ठीक है उत्तर एक दो और टींदी तीन है निमनलिकी त्विकल्पों में शे वह विकल्प छाटें जो प्रशन के उत्तर हैं थिक है तो आपको एक प्रशन दिया गया कि किसे मोलधन पर चार वर्स के अंत में साधरन व्याज और व्याज में अंतर है उसको निकालने के लिए आपके पास ये तीनों डेटा का होना जरूरी है पी आर और टी कुश्चन के अकॉर्डिंग हम लोग को टी मिल चुका है अब हम लोग बात करेंगे पी और आर की कि कहां कहां से हम लोग निकाल सकते हैं देखिए यहां प्यादी म बात करूं तो चलिए दर तो मिल जाएगा और दर मिल गया तो आपको मूल धन भी बताना पड़ेगा उसके लिए कुछ और डेटा क्या हो सकता होती है तो पहली बात तो क्लियर रखना केवल एक संभाव नहीं है एक ही क्वेश्चन से आप इसको सौल नहीं कर सकते हैं दू साधरन व्याद दो हजार है तो मैं यहां से चार वर्स का भी बता सकता हूँ सिंपल इंट्रेस्ट कितना होगा तो एक हजार होगा उसी का आधा होगा तो यहां से देखो इसी से मैं बस कर सकता हूँ क्या इसी को मैं बस लेकर के बता सकता हूँ क्या यहां भी तो हम लोग क को दिया हुआ है कि दो वर्स के अंत में ठीक है साधरण व्याज और चक्रविद्धी व्याज में अंतर 12.25 तो इसके लिए आप सौट्रीक फॉर्मूला एक पढ़ते हैं ठीक है क्या लिखते हैं यहां पी साधरण व्याज व चक्रविद्धी व्याज का अंतर बराबर ठीक है दूसरी साइड हम लोग क्या लिखते हैं जी तो clear रतना molden in bracket 10 बटा 100 और इसका square तो यहाँ प्यादी देखा जाए तो possible है कि हम लोग कुछ values निकाल ले जैसी इसके लिए मैं लिखूँँगा तो क्या हो जाएगा 12 समलो 5 सुन्या कर सकता हूँ अब उसके बाद जैसे आप लोग देखोगे तो आगे क्या होगा तो molden के बारे में हम लोग को नहीं पता ठीक यदि मैं dar को लिखना चाहूँ तो मैं dar को यहाँ से consider कर सकता हूँ 5 पर्षिन ठीक है तो यदि मैं 5 पर्षिन लेना चाहूँ तो यह P हो जाएगा और इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं 5 by 100 इसका क्या रहेगा square ठीक है इसको भी हम लोग solve कर सकते हैं तो यह 5 से और यह 20 times ठीक तो आगे आप लिखोगे P equals to 12.50 और into कितना हो जाएगा 20 का square ठीक है आप solve करोगे आपको यहाँ से P मिल जाएगा मतलब यदि मैं 3 की बात करूँ और मैं बात करूँ किसका 1 का तो 1 और 3 वहाँ पे ठीक दोनो सही उतरूप से इस question का answer निकालने के लिए फर्याप्त होंगे ठीक है तो यहाँ पी आपको answer लेना चाहिए कौन सा तो आप लिख सकते हो एक और 3 दूसरा चीज यह कि अधि हम लोग इसको यहाँ apply करना चाहें तो भी कर सकते हैं जैसे क्या होगा कि अधि P r by 100 आप देख रहे हो देखो इसको ध्यान दीजेगा P r upon क्या रहेगा 100 इसका square है तो इसको मैं ऐसा लिख सकता हूँ क्या P r by 100 into r by 100 ठीक अब इसी की value हम लोग को तो देखो दूसरा में दिख रहे हैं तो दूसरा में भी दिख रहे हैं हम लोग के पास तो P r by 100 की value हम लोग एक वर्स का व्याज निकाल सकते हैं की निकाल सकते हैं तो एक वर्स का व्याज यदि हम लोग निकालेंगे तो जब 8 का ठीक है 2000 है तो एक वर्स का कितना हो जाएगा 2000 बटा 8 ठीक है तो P r by 100 आपको मिल जाएगा मतलब यहाँ पी एक और 3 भी परियाब्त है एक और और होना था या नहीं क्या और ठीक है तो आंसर होना चीए था 2 अ 3 ठीक कोश्च न क्या कॉडिंग ना बाकि आप 1 और 3 से भी पता सकते हैं 2 और 3 भी sufficient है और 1 और 2 भी sufficient है ठीक है चलिए नेश्च कोश्च न देखते हैं एक व्यापारी 20 रुपर प्रति किलो वाले 26 किलो चावल को दूसरे किसमे के 36 रुपर प्रति किलो वाले 30 किलो चावल के सांथ मिलाता है और उस मिश्रण को 30 रुपर प्रति किलो के हिसाब से बेचता है तो देखो सबसे पहले तो व्यापारी उसको खरीदा होगा तो खरीद 520 अब उसके बाद दिखो उसने दूसरे किसम की चावल खरीदा कितना 36 रुका प्रती किलो और उसका कितना 30 तो यहां पर हम लोग लिख सकते हैं 30 गुड़ेद 36 मतलब यह मिल गया 1080 ठीक तो इतने में वह वस्तु खरीदा वह वस्तु खरीदा तो मात्रक और फिर बाद में कि कितना je 30 टूटल कितने किलोग्राम हो गया 56 क्लोग्राम और मुल्य कितना होगाची तो मुल्य के लिख सकते हो 520 और πिलस कितना 1080 अ Soo जय कर मतलब ठीक में तो सोला सो लिख सकते हैं 1600 रुपए में उसने 56 kg चावल खरीदा अब बात आएगी बेचने की सेलिंग प्राइस की तो उसने उसी मातरा को देखो यहां पे लिखा है 30 रुपए प्रतिकी लोग हिसाब से बेचा तो 56 गुडित अब लिख सकते हो 30 अब इसको हम लोग सॉल्व कर सकते हैं ठीक है सॉल्व तो लाभ कितने का हो रहा है अब पहले उसको निकाल सकते हो तो लाभ कितने का हो रहा है 80 रुपए का उपर क्या हो जाएगा 80 किस पे होता है क्रेम उल्य पर और इंटू क्या होगा सौ 2-2-0 यहां से कैंसल और 16 पंछे 80 आपका आंसर हो जाएगा कितना 5% नेक्स Qeishन यदि वित्रम अर्थात की रेशी प्रोकल ठीक और यहां पे आप लिखोगे तो उनका योग कितना है तो 34 का 1 by 8 लिख सकते हैं अब इसको यदि हम लोग एक्वेट करें तो क्या-क्या मिल जाएगा आप उसको ध्यान देना ठीक है तो यह 2 से कैंसल होगा यह कितनी बार 17 और यह कित अब दुनों का कंपेर कर दें यह X और उसका रेशी प्रोकल 1 by X यह 4 और इसका रेशी प्रोकल 1 by 4 ठीक है 1 by 4 यहां से X को यदि मैं कंपेर करूं तो X की वैल्यू ही कितनी मिल गई 4 तो आप लिख सकते हो 4 होगा वो संख्या लेकिन संख्या नहीं पूछा उस संख्या का औ और उसके वर्गमोल का गुडण होगा तो आप उस संख्या को लिख लिए X और चार और उसका जो वर्गमोल होगा आप उसको लिख लिए कितना दो तो संख्या चार है और वर्गमोल दो है और इनका गुडणफल होगा प्रोड़क्ट होगा कितना तो आप लिख सकते हो 8 ठीक है, next question था, कि तीन लड़के A, B और C का औसत वजन 54 से ही एक बटा 3 किलो, जबकि तीन लड़के B, D और E का औसत वजन 35 किलो है, तो A, B, C, D और E का औसत वजन क्या होगा, देखो औसत वजन मतलब उन तीनों का बटा लिखेंगे, ठीक है, जैसे हम लोग लिखेंगे उसमें, तो A, B, C, अपान में 3, यह औसत वजन होता है, कुल भार बटे, उनकी संख्या, ठीक है, तो यही हम लोग को कितना दिया हुआ है, देखिए, तो 14C, एक बटा 3, यदि हम लोग इसको इक्वेट करें, तो क्या हो जाएगा, तो 162 और 162 और 1 कितना होगा, अप लिख सकते हैं, 3 का मल्टिप्लाई, 54 से 162, तो यह 163 बाई कितना 3, 3, 3 cancel, मतलब A+, B+, C, ठीक, हम लोग को क्या मिल गया, कि पहले जो 3 बच्चे हैं, A, B और C, उनका टोटल वेट होगा 163, ठीक है, अब उसको कितना लिख के रखे रहेंगे, तो 163, अब उसके बाद question में देखो, आपको बोला गया, कि जबकि 3 लड़के BD और E, तो B+, D+, E, अ equals to कितना बोला गया, 35, तो यदि हम लोग 35 के लिखे हैं, तो यहाँ पर हम लोग 35 लिख सकते हैं, अब यहाँ पर हम लोग यदि लिखे हैं, तो B+, D+, E equals to, तो यह आपको मिल जाएगा 159, अब इको question में क्या पूछा, तो E+, B+, C+, D+, E, उनका औरसत वजन क्या होगा, तो पहल सकते हैं, तो बटा 5, क्योंकि उनकी संक्याई क्या है, 5 है, लेकिन हमारे पास यह दो equation मिले, ठीक है, A+, B+, C, और B+, D+, E, ठीक है, यह परियाप्त नहीं है, इस question को solve कर पाने के लिए, क्योंकि दोनों में, आप यहाँ पे देखो, B को comment पा रहे हो, तो उस B को cancel करने भी आपक solve करके देखो उसको, आप देखो आगी क्या है, तो 264 की पावर 102, और 264 की पावर 103, पहली बात तो यह प्लस में है, कभी भी इनके पावर सको आप आड नहीं करोगे, ठीक है, अगला हम लोग देखे हैं, तो 264 है, लाश्ट का डिजिर देखिए 4, और पावर की बात करूं 102, तो पावर को हम लोग 4 से क्या करते हैं, ठीक, डिवाइट करते हैं, दूसरा चीज मैं आप लोग को बताया था, कि जब भी आप 4 की घात में सम संख्या देखते हो, और साथ ही, लाश्ट का डिजिट 4 है, विशम संख्या देखते हो, तो आपको एक आइडिया होना चीए कि सम और विशम के केस में क्या होता है, तो जब भी 4 की घात में सम संख्या, आप हमेशा उसको लिखते हो, 6, और जब कभी भी 4 की घात में विशम संख्या, आप हमेशा उसको लिखते हो, 4, ठीक है, तो जब हम लोग 6 और 4 को एट करेंगे, तो यह हमारे लिए क्या हो जाए 6 star 2 यह संख्या 8 से divisible है और यह संख्या जब 8 से divisible है तो आप केवल और केवल 8 के divisibility rule से last के 3 digits को consider करते हो तो अब आपको last का 3 digits कितना मिल गया 6 star 2 question में क्या पूछा दे को लगुत्तम पूर्ण संख्या लगुत्तम अर्थात की जो list होगा ठीक है तो जब हम लोग list की बात करते हैं तो star की value considerable होता है 0 1 2 3 और अब 2 ऐसा करते करते 9 तक ठीक है तो यह आप 0 लेते हैं तो 0 ले करके check करेंगे देखो तो 602 आठ से होगा क्या 8 सते 56 चार बचेगा 42 होगा नहीं होगा वैसी एक रखेंगे 52 होगा यह भी नहीं होगा ठीक एक आदो रखेंगे 62 होगा तो 62 भी 8 से नहीं होता है लेकिन जैसे आप 3 रखेंगे तो यह 632 हो जाएगा और 8 से यह completely divisible होता है जैसे 8 सते 56 7 मिलेगा 2 आगे और 8 निया 72 ठीक है आप यहाँ पे लिख सकते हैं कि स्टार की वैल्यू क्या होगी 3 ठीक तो यह आपका आंसर होगा ठीक तो परिस्तिमित भरती में कुछ इस प्रकाल से maths और reasoning से प्रश्न जो हैं वो पूछे गये थे ठीक चलिए तो इसी कड़ी को आगे बढ़ाते होगे अब हम लोग परिस्तिमित भरती से परिवेक्षक खोली भरती परिवेक्षक का जो solution है वो एक बार देख लेते हैं पहला question अभिव्यक्ति से रहा expression से रहा और यहाँ अभिव्यक्ति के बारे में जो लिखा गया कुछ प्रतीकों के अनुसार दिये गया एक अथन B की बात करें तो यह greater than C की बात करें तो यह not equals to D की बात करें तो यह equals to E की बात करें तो not less than और F की बात करें तो यह less than ठीक है आपको 6 alphabets दिये गए और उनके लिए 6 प्रतीक अलग-अलग sign दिये गए आपको तो अब इनको हम लोग जब लिखेंगे तो जैसे अभिव्यक्ति देखिए, expression आपके पास है A, capital E, B और B, capital E, C तो जब हम लोग इनको एक सांथ लिखें तो देखिए, B जो है, वो दोनों expression में common है तो इसको हम लोग एक सांथ लिख सकते हैं अब E denoted होगा, कैसे, तो less than not, तो आप लिख सकते हो, A less than not, ठीक है, B और फिर से less than not, C तो जब A का B से और B का C से है, और ये दोनों sign common है तो इस आधार पे हम लोग A और C के बीच relation बता सकते हैं और answer आपका होगा कौन सा, A ठीक है, तो expression A क्या हो जाएगा, या फिर option A आपका क्या हो जाएगा, तो सत्य होगा next question देखेंगे, तो next question में देखो आपको यहाँ पे क्या बोला गया, तो इनके अंकों को और sign को, चिन्हों को परिवर्थित करना है ठीक है, इस प्रकार आपको बताना है कि कौन सा वहाँ पे सत्य होगा तो जब इसको हम लोग solve किये, तो यहाँ पे देखिए, कुछ options आपको दियेगे, आप इनको इटाचेज करना यहाँ पे minus के जगा में हम लोग plus ले रहे हैं और 2 और किसको? 6 को तो सबको आप एक बार solve करके देखोगे, ठीक है, मैं भी आपको सीधे बता रहा हूँ कि आपे 4 का cross किये, 6 के जगा में 2 replace कर दिये, minus के जगा में plus replace कर दिये और 2 के जगा में 6, तो 4 दूनी, 8, 8 और 6, 14, अब लोग बागी को भी solve करके देखेंगे option क्या हो जाएगा, C, ठीक है, आगे की और बढ़े हैं, तो हम लोग को 3 question पासा से दिख रहे हैं, ठीक है dice से यह आपका खुला पासा है, पहले तो unfolded dice को, खुला पासा को, हम लोग folded dice में बंद पासा में convert करते हैं, तो जब बंद पासा में convert करेंगे, तो opposite faces को हम लोग को check करना होता है, तो alternate यहाँ पे आप लिखते हो, तो A का opposite face क्या होगा, तो आप बता सकते हो C, similar D का हम लोग लिखेंगे, तो D के लिए F हो जाएगा, और वहीं हम लोग B की बात करें, तो B के लिए हो जाएगा E, ठीक है, यह opposite faces होते हैं, और clear रखिएगा, जब यह बंद पासा में परिवर्तित होते हैं, तो कभी भी दो विपरित फलक या opposite face, वो एक साथ कभी भी दिखाई नहीं देते हैं, ठीक है, तो अब हम लोग देख लेते हैं, देखिए, पहले वाले सकता है, कोई विपरित फलक नहीं है, लेकिन जैसे ही आप option C में आते हैं, तो option C में आपको ध्यान देना है, कि इसमें आपके पास B और E, जो दो विपरित फलक हैं, वो एक साथ दिखाई दे रहे हैं, इसी आधार पर हम लोग लिख सकते हैं, कि ये पासा बनाया नहीं जा सकता, और answer हमारा क्या होगा, उसका C, ठीक है, अगला देखो आपको counting figures पर या फिर, ठीक हम लोग यहाँ पर देखें, तो घनों की गड़ना या गिंती के लिए question दिए गए, इनको दो आधार से बनाते हैं, एक तो आप लोग जब लिखोगे, तो side से बना सकते हो, या फिर top या bottom से बना सकते हो, देखिए, ये पहला layer है, दूसरा layer है, और ये तीसरा layer है, इन तीनों layer हों के बारे में बता दूँ, तो इन तीनों layer के बारे में आदे मैं आपको बताऊं तो पहले लेयर को आप देख पा रहे हो देखिए नीचे कितना दिख रहा है एक दो तीन चार पाँच छे और साथ तो यहाँ पे साथ लेयर इस पहले वाले लेयर की बात हो रहे है न क्लियर रखना अब यहाँ से जो देख पा रहे हो उपर की और यह इसकी बात हो रही है तो हम लोग जब इसको लिख रहे हैं तो एक दो तीन चार पाँच छे और साथ यह आठ होगा नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोला सत्रा अठारा और उननेस तो टोटल उननेस घन होंगे इस पहले वाले लेयर में दूसरे वाले लेयर की बात करें तो यहाँ उननेस के बाद क्लियर रखेगा उननेस के बाद आपको और कुछ घन दिखाई दे रहे हैं एक दो तीन चार पाँच और छे तो छे एक्स्ट्रा मिल जाएंगे यहाँ पर यदि मैं अंदर वाले मतलब तीसरे लेयर की बात करूँ तो तीसरे लेयर में क्या होगा जी तो उननेस तो मिलेंगे ही साथ में ये छे और मिल गया तो इसके बाद आपको यहाँ पर एक दो और तीन और मिल जाएंगे तो यहाँ पर तीन लिख लेते हैं मतलब यदि overall हम लोग देखें तो क्या क्या हो जाएगा आप इ यदि अगले question की बात करें, तो ये एक फिर से dice का question है, और folded dice या बंद पासा का question है, यहाँ पे हम लोग को पासा की दो आकरितियां दी गई, दोनों के दिए हम लोग check करें, तो 1 और 2, 3, 2 और 3, 5, 3 और 1, 4, similar 5 और 6, 11, 5 और 3, 8, 3 और 6, 9, मतलब यह जो पासा है, यह मानक पासा है, standardized है, और मानक पासा में एक के विपरित 6, 2 के विपरित 5, और 3 के विपरित 4 होता है, अथा 4 के विपरित question में पूछा है, 4 के opposite क्या होगा, तो answer होगा आपका ए, तो यह पासा समन्दित प्रश्न थे, ठीक है, आप एक बार इनको बना आगर के फिर से देख लेजिए, देखें, next question यहाँ पर हम लोग को फिर से मिला, विलुक्त पद को दिये गए, विकल्प में से चुनिए, तो अभी जो आपको एक पद नहीं दिया गया है, आप उसको उन पदों के अनुसार, ठीक, आप देखो, find out करो क्या होगा, तो यहा पर हम लोग लिख सकते हैं, पहले क्या है, M, H, Z, N, I, W, O, K, T, P, N, Q, और फिर नीचे question mark है, तो अब हम लोग इसको solve करना शुरू करते हैं, ठीक है, तो देखें, बनाने के कई सारे तरीके होते हैं, आप अपने तरीके से solve करेंगे, ठीक है, question की बात करें, देखें क्या लिखा, M, N, O, P, next क्या होगा, Q, तो यहाँ पर कोई difference नहीं है, एक एक कबस difference आया, M के बाद N, N के बाद O, O के बाद P, और P के बाद Q, जो first alphabets होंगे, ठीक, वो लगातार हैं, क्रमिक रूप से हैं, इसलिए मैंने Q लिख दिया, अब देखें, उसके बाद इनका जो sequence ह है, H के बाद I, एक का, I के बाद, तो J छोड़ दिया गया, K मतलब दो का, K के बाद L, M, N, ठीक, अब यहाँ पर देखेंगे, तो यहाँ पर कितना, तो दो छोड़ा गया, कौन-कौन सा L और, लिख सकते हैं, M, फिर N आ गया, अब चार छोड़ा, तीन छोड़ा जाएगा तो चौनथा क्या होगा, N के बाद O, P, Q, और क्या लिखेंगे, R, अब यहाँ पर सेकंड अल्फवेट लिखोगे, R, अब देखो किसमे किसमे Q, R है, तो अभी तक तो आपके A और D कट चुका है, तो B और क्या बचा, M, अब देखो इसमें reverse ले रहे हैं, जैसे Q के बाद क 3 का difference, T के बाद U, V और W, 3 का difference, W के बाद X, Y, Z, 3 का difference, तो यहाँ भी 3 का difference होना चीए, तो हम लोग जब N लिखेंगे, तो N के बाद क्या होगा, O, P, Q, तो आंसर आपको हो जाएगा, B, Q, R, N, लिख सकते हैं, तो यह होगा, अब next question के हम लोग बात करें, तो देखो इसमें लिखा गया है, दिया गया कौन सा आकृति, मनुष्य, सिक्षक और सनातक के मध्य, सही संबन्द को दरसाता है, तो पहले तो हम लोग जब बात करेंगे, तो चाहे सिक्षक हो या सनातक हो, यह दोनों के दोनों क्या होते हैं, तो आप लिख सकते हो मनुष्य, अब यदि हम लोग बात करें, तो कुछ सिख्षक जो होते हैं, ये सिख्षक भी होते हैं, या फिर यूं कहा जाए, कि कुछ सिख्षक क्या होते हैं, सिख्षक होते हैं, तो हम लोग इसको इस प्रकाल से लिख सकते हैं, मतलब इन सब के सब में आप ज़िदे देखोगे, तो मैं उस्ठेक अगर सिख्छक मनुष्य हैं, जबकि कुछ सनातक ही क्या होते हैं, सिख्छक होते हैं, ठीक है, तो आंसर होगा हम लोग का कौन सा, D, next question देखिए, आपको कुछ आगरितियां दिया गया, वेन डियाग्राम से question है, और ये काफी आसान भी होते हैं, यदि हम लोग इनको solve करें, तो पहले वरित जो है, वो रोजगार को बता रहा है, ठीक है, मतलब इस वरित के में जितने भी व्यक्ति होंगे, उस सब के सब क्या होंगे, रोजगार युक्त होंगे, यदि हम लोग बात करें त्रिभूज की, तो इस त्रिभूज में जितने भ प्यत्ति को दर साथ है, मतलब ये वर्ग जो है, ये असिक्षित है, अब इनी के according answer करना है, तो देखो उसमें क्या लिखा, तो कौन सा छेत्र युवा, तो कौन सा छेत्र युवा बोल दिया मतलब, आपको सबसे पहले त्रिभूच पर ध्यान देना है, फिर उसने सिक्षित तो देखो वर्ग जो है वो असिक्षित है, तो वर्ग को सुरू से ही आप क्या कर दो, कैंसल कर दो, ध्यान देना, सिक्षित बोला गया है, जबकि वर्ग किसको रिप्रेसेंट कर रहा है, असिक्षित को, तो वर्ग हम लोग का पहले ही कैंसल हो गया, और बे रोजकार बोल सकते हो आपका answer होगा भी ठीक है इस प्रकाश से question solve होते हैं याद रखेगा ये सिक्षित बोला गया जबकि आपको दिया है ये बेरोजगार बोला गया जबकि आपको रोजगार दिया है ठीक है next question तो फिर सीजी जीच को बता दिया गया कि वेन आरेक में आपको question फिर दिया गया नीचे दिये गया है ठीक तो ये चीतर आपको दिया गया है देखिए आपको पहले बताया ठीक क्या बताया कि आयत सास्किय करमचारी को दरसाता है मतलब यदि मैं आयत की बात करूँ ठीक है तो यहाँ पे आयत आपको दिख रहा है ठीक तो दिखी ये आयत होना चीए दोनों आयत जैसे दिख रहे हैं लेकिन ये वर्ग होना चीए ठीक है ये सास्की ये कर्मचारी होंगे वही यदि हम लोग वर्ग की बात करें तो ये क्या होंगे क्लर्क होंगे घ्यान देते चलिएगा एक प्रिभूज की बात करें तो प्रिभूज बता रहे किसको सहरी व्यक्ति को और यदि हम लोग बात करें एक वृत की तो ये बताता है सनातक को तो अब हम लोग solve करना शुरू करते हैं देखो क्या लिखा सभी सहरी व्यक्ति सनातक है तो सभी सहरी व्यक्ति अर्थात की ये triangle है उस सब के सब सनातक में आएंगे क्या ठीक, तो ये जो होगा पहला वाला statement आपका क्या हो गया गलत क्योंकि हम लोग कुछ सहरी व्यक्तियों को देख पा रहे हैं कि वो क्या है सनातक है वहीं यदि हम लोग अगले statement की बात करें conclusion की बात करें कुछ clerk सास्किय करमचारी है तो ये जो कुछ clerk है वो सास्किय करमचारी है, यहां तक तो सही है परंतु सहरी नहीं है तो देखो यहां पे सारे क्लर्क क्या है जी सहरी, सहरी के अंतरगत है इसलिए ये भी क्या हो गया Cancel तो सभी सास्किय करमचारी क्लर्क है तो बोल सकते हैं क्या सभी सास्किय करमचारी क्लर्क है तो ये भी असत्य हो गया ठीक कुछ सहरी व्यक्ति सनातक नहीं है तो बिल्कुल हम लोग बोल सकते हैं कि कुछ सहरी व्यक्ति सनातक नहीं है जैसे 3, 2, 7, 8, 9 तो यह सनातक नहीं है ठीक है तो आंसर हम लोग का क्या होना चीए ठीक तो अप लिख सकते हो विकलब D सही उत्तर होगा अगला दिखिए pen 12 है boy पुछा गया तो यदि हम लोग यहाँ पे इनके क्रमों के बारे में बात करें तो पी का कितना होता है जी 16 एका एक और एंका 14 यदि हम लोग यहाँ पे इनके बीजांकों की बात कर लें तो यह 7 है यह 1 है और यह कितना होगा 5 मतलब भीजानकों का योग 13 आ रहा है लेकिन दिया कितना है 12 तो हम लोग लिख सकते हैं 12 वहीं अदि हम लोग बॉय की बात करें तो बॉय के लिए यह हो जाएगा आपका 2 यह 15 और यह कितना 26 पचिस solve करेंगे यह 2 रहेगा यह 6 रहेगा और यह कितना 7 सब को जोड़ेंगे तो 7 6 13 और 2 15 माइनस 1 ले लिए कितना हो गया 14 तो answer होना चीए इन में से कोई नहीं देखिए ऐसे प्रश्णों को बनाने के काफी सारे methods होते हैं हो सकता है आप जब बनाओगे तो आपका answer आपको कुछ और मिले कुछ अलग मिले ठीक है possibility answer ले सकते हैं क्या होगा उत्तर डी किसी सांकितिक भासा में 289 का मतलब read from paper है 286 का मतलब t from field है और 85 का मतलब wallpaper है तो निमनमे read के लिए क्या होगा तो यदि हम लोग पहले की बात करें तो दोनों में common क्या है उसको check करते हैं तो यदि first और second statement पर आप ठीक है जाते हैं तो दोनों में देखो आपको two common दिख रहा है और two common दिख रहा है तो पहले read from paper है और दूसरा t from field है तो इन दोनों में 8 common है तो दोनों में from भी है आप 8 के लिए लिख सकते हो ये किसका होगा तो from को represent करेगा आप दिखो यदि हम लोग देखें तो यहां पर बात कर लेते हैं हम लोग पहले और तीसरे statement की तो पहले में आपको read from paper 289 और दूसरे में wallpaper 85 देखें यहां पर 8 है और यहां भी क्या है 8 है तो पहले और तीसरे में जो common होगा आप यहां पर देख सकते हो इसमें भी paper है और इसमें भी paper है तो यदि मैं 8 के लिए आ आप लिख सकते हो, read, ठीक, तो answer आपका क्या हो जाएगा, no, ठीक, बाकि आप 5 के लिए देखोगे, तो wall होगा, और 7 और 6, आप ग्यात नहीं कर सकते, उनके लिए tia, field दोनों में से कोई एक होगा, ठीक है, चलिए अगला जो question है, counting figures है, ठीक है, तो इनको जब आप counting figures में दूसरा, जैसे आप लोग देखे हो, कि आपको एक square rectangle दिया जाए, ठीक है, यह ऐसा होता है, और इनके जब diagonals की बात की जाए, इस प्रकार से लिखा जाए, तो यहाँ पे कुल घनों की संक्या कितनी हो जाती है, तो इसको आप लोग लिखते है, स्वरी, कुल ठीभुजों कि संक्या कितनी हो जाती है, आठ, ठीक, तो यह जो दोनों आगरिती है, पहले तो आप लोग इसको clear करके रखोगे, ठीक, आगे आदे हम लोग देखें, यहाँ पे figures count करना है, तो आप बिल्कुल count करके बता सकते हो, देखो क्या होगा, यह 3 हो जाएगा, लिख सकते हैं, 3 और यह भी कितना हो जाएगा, 3, तो 3 और 3 कितना हो जाएगा, 6, आगे आप बढ़ोगे, इसका भी 3 होगा, छुटे वाले का, तो 3, 3, 6, और 3 कितना, 9, फिर उपर वाले का भी कितना हो जाएगा, तो आप लिख सकते हो, 3, तो 3, 3, 6, 3, 9, और 3, 12, इस तरफ से मिल गया, लेकिन अभी भी 2 और बचे हुए हैं, 3 भूज, कौन-कौन सा, तो ये एक, ये वाला भाग, छोटा वाला, और ये भी क्या होगा, एक छोटा वाला भाग, मतलब है टोटल हम लोग कांट करें, तो 3, 6, 18, 19, और क्या होगा, 20, तो यहाँ से आप बिलकुल आंसर लिख सकते ह होगे, तो देखो, इनके लिए बताया क्या जाता है, ठीक, तो पहले तो हम लोग यहाँ पे इसकी बात कर रहे हैं, अंदर वाले भाग की, तो इस अंदर वाले भाग की बात करेंगे, तो पहले इसको clear रखना, देखो, विकर्णों को मिला दिये, विकर्णों को मिला दिये षाएंपने कितना हो गया? आठ अब यहाँ पे फिर से इसको कर दिये, तो आठ के बाद अब हम लोगों मिल गया 16 तो इस अंदर वाले भाग में कितना मिल गया? 16 ठीक है? Same figure यदि आप clear करते हो तो बाहर के लिए बताया गया तो बाहर के लिए जब हम लोग को बताया गया देखो यहाँ भी कितना हो गया तो आप लोग इसको लिख सकते हो ठीक है इसको भी देखो यहाँ से मिलाया गया तो यहाँ प्यादी हम लोग देखें तो इस ग्रीन वाले के लिए या फिर चार लेयर वाले के लिए भी चार लेयर वाले के लिए भी कितना मिल गया जी अब लिख सकते हो 16 ठीक एक बार आप count करके देखेंगे टोटल कितना हो गया तो 16-16 32 अब देखिए 32 जब हो गया तो और भी हम लोग को मिलेगा जैसे ये तो उपर वाला 2-2 लेयर का था ये चार लेयर का है अब हम लोग 3 लेयर की बात करते हैं जैसे मैं यहां से ले रहूं और इसको ध्यान दीजेगा मैं यहां तक ले करके गया तो ये भी क्या होगा एकзыग होगा कर सकते हैं मैं फिर सिटको आप लोगो ड्राउ करूँगा भी देख लेज़गा. वापस यहां से जब हम लोग देखेंगे तो ये 3 लेयर की वात करेंगे. तो एक में कितने हो रहे हैं देखो, तो एक में कितने हो रहे हैं? ये एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, इनको भी हमने count नहीं किया है, तो ये भी कितने हो गए जी, आठ, और total अब आप जब count करोगे, कितने हो जाएंगे, तो 16, 16, 32 और 32 और 16, 48, ठीक है, यहां से आप लिख सकते हो, आपको क्या मिल जाएगा, 48, ठीक है, चलिए next question दिखते हैं, अगला आपको A, H, E, A, I, N, A, J और question mark दिया, तो ऐसे question को जब आप बनाओगे, तो पहले तो मैं आपको यही advice करूँगा, कि आप लोग क्या करो, इनके numbering लिख लो, ये 1 है, लिख सकते हैं, इसके बाद यदि हम लोग लिखें, तो ये 8 होगा, और ये कित न हो जाएगा, N की बात करें, तो यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं, 14, यहाँ पर फिर से 1 है, और ये 10 होगा, तो यहाँ पर क्या होगा, यह आप से पूछा गया है, तो दिखो, पहले वाले के अदि हम लोग बात करें, तो पहले में कोई difference नहीं है, 0 का है, दूसरों की ब ठीक, तो 14 में भी कितना जोड़ना चीए, तो यहाँ पर लिखोगे 9, तो 14 और 9 कितना हो जाएगा, 23, तो इसी प्रकार आप answer लिख सकते हो, कितना W, क्योंकि 23 क्रमांग किसका होता है, तो W का होता है, लिख सकते हैं, तो यहाँ आपका solution होगा, next question देखिए, कुछ इस प्र 8 यदि हम लोग लिखें, कितना हो जाएगा, 48, और 48 को 4 से भाग दे देंगे, कितना आ गया, 12, 3 और 24 का मल्टिप्लाई कर दो, 72, और इसको हम लोग डिवाइट करेंगे 4 से, कितना आ गया, 18, तो यह भी सही है, अब 18 और 36 का मल्टिप्लाई कर देते हैं, और इसको पर देते हैं, तो रो 1 और रो 3 को आप क्या करो, मल्टिप्लाई और रो 2 से, और 4 से उसको डिवाइट कर दो, आपको रो 2 मिल जाएगा, ठीक है, तो यह आपका सोलुशन होगा, नेक्स्ट देखिए, आपको विश्मता को पहचाने लिख है, तो यह विश्मता को पहचाने की बात आती है, यहाँ पे C है, तो C का करमांग 3 होता है, P है, P का करमांग 16 होता है, I है, I का करमांग 9 और J का करमांग 10, सिमिलर आगे देखेंगे, तो G के लिए क्या हो जाएगा जी, तो यहाँ पे आप 7 लिखोगे, और L के लिए कितना हो जाएगा, तो आप लोग लिख को जब आप solve करोगे, तो एक बार तो देखो इनके multiples check कर लेना चीए, इनके difference check करना चीए, इनको जोड़ करके देख लेना चीए, तो आप जैसे करना चाओ आप कर सकते हो, दूसरी चीज, कि यहाँ पे हम लोग को हमेशा prime numbers पे focus करना चीए, कि यहाँ पे इन दोनों का difference जो हो यह तीनों clear रखना 5, 2 और 13, यह prime numbers को indicate करते हैं, जबकि 1 जो होगा, यह ना तो prime होता और ना ही composite होता है, तो इसका answer हमारा होना चीए कौन सा C, ठीक है तो आप answer लिख सकते हो C, next question, विशम संख्यात्मा की उगमा को चुनिए, तो यह तो पहले से क्या है, deleted है, ठीक है, delete कर दिया गया, तो इसको solve करने की कोई आस्यक्ता नहीं है, ठीक है, बाकि आप कुछ आधार जानना चाहते हैं, तो कभी-कभी इनके multiples के form में होते हैं, कभी-कभी इनके squares के form में, कभी cube के form में, ठीक है, generally square और cube में आपको ज़्यादा question देखने को मिलता है, ठीक है, चलिए, next question देखिए, गलत पत को ग्याद कीजिए, तो गलत पत हम लोग कैसे निकालेंगे, तो या तो फिर से हम लोग वही को जोड़ना, घटाना, गुणा करना, भाग करना, multiples की बात करना, यही आते जाएगा, देखिए, चार के बाद उसने आपे 11 दिखा है, तो यदि मैं 4 को multiply कर कर दूँ 3 से, और minus 1 कर दूँ, तो हम लोग को कितना मिल जाएगा, तो हम लोग लिखेंगे कितना, 11, ठीक, लेकिन next, अगला जो होगा, यदि मैं 11 का 3 का multiply करता हूं, तो 33 हो जाएगा, और 33 से 1 घटाओंगा, तो 32 होगा, जबकि कितना दिया है, 25, इसलिए, यह format को छोड़ हम लोग कुछ ऐसा करते है, 4 cross 2, 4 दूँ 8 और कितना जोड़ दिया, 3, कितना हो गया, 11, 11 दूँ 22, 3, कितना हो गया, 25, 25 दूँ 50, 3 जोड़ दिया कितना हो गया, 350, 52, ठीक है, 106, 106 में 3 जोड़ दिया, कितना हो गया, 109, तो इस सिरीस को आगे बढ़ाएगे, आपको संक्य मिलती जाएंगे बस यहां पर आप लोग को clear करना है कि एक संख्या जो मिला जो उस चीज को fulfill नहीं कर रहे है कौन सा है 46 इसके जगा में क्या होना था 53 आंसर आपका होना चीए कौन सा 46 ठीक आपके पास कोई better option है तो आप उससे भी solve कर सकते हैं ठीक चलिए तो अगला question भी है series इसका 2, 7, 11, 21 और 35 यह question भी थुड़ा सा अलग रहा जैसे series जो होगा वो 2 से start तो होगा लेकिन यह 21 ना मिलकर क्या हमेशा क्या मिलता है 9 possibility है कि इसका भी कोई solution होगा बाकी मैं 19 के terms में आप लोग को बता रहा हूं ठीक है solve करेंगे देखिए 2 के बाद 7, 11 फिर 21 और 35 आपको 11, 2 की पावर 4 प्लस 3 लिखते हैं कितना 19, 2 की पावर 5 प्लस 3 लिखते हैं कितना 35, अगला 2 की पावर 6 प्लस 3 लिखेंगे यह कितना हो जाएगा 67 तो यह जो question मैं आप लोग को बता रहा हूं यह काफी time भी से repeated question रहा है ना बाकि वहाँ पे 21 ना उबर के कितना होता है 19 तो answer इसका लिया गया क्या D उप्रोक में से कोई नहीं और इसी format के बेस पर answer उसका लिया गया है उप्रोक में से कोई नहीं ठीक है next question भी series का है लेकिन यहाँ पे जब आप एक sequence की बात करेंगे तो देखें इनको तीन-तीन खंडों में बाट दिया गया है जैसे हम लोग पहले ख H F फिर K I G तो यदि हम लोग इनका एक sequence देखें तो देखो H I के बाद क्या है जी सरी J J के बाद K तो K के बाद अगला कहां से सुरू होना चीए जी L से वैसी G के बाद क्या है H H के बाद I तो L के बाद का पूछा होता तो हम लोग क्या लिखते है उसको J फिर E के बाद F F के बाद G तो अगला हम लोग लिखे रहते है H लेकिन केवल और केवल वो पहले को बेचा गया और बचा हुआ 2% थानी पर बेचा गया यदि कुल 400 रुपए का लाब हो तो माल का कुल मुल्य ठीक है रुपए में होका तो यदि हम लोग इनको solve करते हैं देखो सबसे अच्छा माना जाता है कि आप compare करके आप इसको solve कर सकते हो या फिर आप X वगेरा से आप X मान लो ठीक तो आप जैसे मानना चाहो मैं total CP यहाँ पे 3X मान ले रहा हूँ ठीक है मैं total CP को क्या मान ले रहा हूँ जी 3X ताकि मेरे को question solve करने में आसानी हो अब total CP जब 3X है तो पहले बार में क्या लिखा 2 by 3 part मतलब 2 बटे 3 भाग तो इसका 2 बटे 3 करेंगे ये 2X हो जा तो हम लोग यहाँ पे क्या लिख सकते हैं 5% तो SP इक्वल्स टू हो जाएगा 2X इन्टू 105 और अपॉन क्या 100 ये उसका selling price होगा similar यदि आगे हम लोग देखें तो CP X होगा और इस बार हा नहीं दिया तो कितने का 2% तो total selling price हम लोग का कितना हो जाएगा तो लिख सकते हम लोग 98 XY कितना 100 अब इस प्रकार यदि हम लोग देखें तो total SP क्या हो जाएगा अब CP आपको पता है total SP भी आप निकाल लेना देखो दोनों के नीचे में 100 common है ये 110 हो जाएगा और ये 98 होगा यदि दोनों को हम लोग equate कर दें जोड़ दें तो तो हम लोगो कितना मिल जाएगा तो 308X बटे हो जाएगा कितना 100 रिचेक करिएगा आप लोग ठीक है तो अब हम लोग को lab बोला गया और वही lab question में दिया गया है तो lab कितने का दिया गया जी 400 रुपे और इन दोनों का difference ही क्या होगा lab तो तो हम लोग दोनों का difference निकालेंगे आप cross check करते रहिएगा तो 8X by कितना हो जाएगा 100 equals to 400 इस 8 से ये cancel होगा कितने times तो 50 times और X की value मिल चुगा कितना 5000 तो हम लोग को X की value 5000 मिला जबकि CP हमने कितना माना था 3X तो जब मैं कुल मूल ये लिखूंगा तो 5000 into क्या हो जाएगा तो आप इसको लिख सकते हूं 5000 into 3 और यही आपको मिल जाएगा कितना 15,000 आंसर हो जाएगा कितना 15,000 रुपए next question गौरत ने अंकित मुल्या पर 20% का discount काटने के पशाथ 10% अतिरिक छूट के साथ एक सूटकेस खरीदा यदि अंकित मुल्या 14,000 रुपए है तो उसने सूटकेस कितने मुल्या में खरीदा तो जब इसके लिए हम लोग लिखेंगे विक्रय मुल्या बराबर तो पहले तो 80% उसको देना होगा तो आप यहाँ पर 80% को आप लिख सकते हैं 80y क्या 100 अब additional discount भी उसको मिला कितने का 10 का अतिरिक छूट तो जब 10% का अतिरिक होगा तो 10% जब छूट होगा तो 90% फिर सो उसको देना पड़ेगा तो 90 upon क्या हो जाएगा 100 देखो नीचे से 4-0 cancel उपर से भी हम लोग 4-0 cancel कर देते हैं अब जब इसको हम लोग solve करेंगे तो answer हम लोग का आ जाएगा देखो 98 क्या होगा 72 और 72 का जब आप 14 से गुणा करोगे आपको मिल जाएगा 1008 फॉर्मूला यदि आप लिखना चाहोगे तो आप इसको लिख सकते हो कि विक्रय मुल्य बराबर यहाँ पर लिखा जाता है अंकित मुल्य 100 माइनस पहला चूट प्रतिसत बटा 100 और 100 माइनस दूसरा चूट प्रतिसत बटा 100 इस प्रकार से हम लोग solve करते हैं ठीक है next question जैसे आप देखेंगे तो एक कमरा चौटाई से आधा अधिक लंबा है ठीक आपको कमरे का बता दिया तो यदि हम लोग चौटाई की बात करें देखो question को clear रखना एक कमरा चौटाई से आधा अधिक लंबा है बोला गया है तो यदि आप चौटाई को B मानके चलते हैं ठीक है चौटाई को क्या मानते हैं जी B तो जब लंबाई की बात होगी तो इस सरब B प्लस B बाई 2 लिखेंगे मतलब ये क्या मिल जाएगा जी 3 B बाई 2 तो लंबाई 3 B बाई 2 होगा और चौटाई कितना होगा B होगा अब देखो कमरे में कारपेट बिचाने की कीमत 5 तो अब लोग जानते हो कारपेट कहां बिचाते हैं तो कारपेट हमेसा फर्स पर बिचाने के लिए देखो बोला गया 5 रुपए प्रती वर्ग मीटर मतलब मैं फर्स में 1 वर्ग मीटर में बिचाऊं तो उसका कौश्ट 5 रुपए होगा तो उस हिसाब से खर्च कितना है 270 270 रुपए तो जब 270 रुपए टोटल कॉस्ट आ रहा है और हम लोग को पता है कि उस कमरे का जो चौडाई है वो B है और जो लंबाई है वो 3 भी बाई 2 है तो यदि मैं कार्पेट का छेतरफल पूछूँ टोटल एरिया पूछूँ तो यही कार्पेट का एरिया ठीक है फरस का छेतरफल होगा और इसके लिए हम लोग क्या लिखेंगे जी तो उपर क्या होता है कुल खर्च और upon में क्या लिखेंगे? खर्च प्रती वर्गमीटर तो जब इसको हम लोग solve करेंगे कुल खर्च कितने का रहा है? 270 और खर्च प्रती वर्गमीटर 5 का मतलब यदि हम लोग इसको solve कर दें तो 5, 5, 6, 25 और 5, 4 क्या होगा? 20 इधर कार्पेट का छेत्रफल बराबर है किसके फर्स के छेत्रफल के और हम लोग जानते हैं लंबाई गुड़ चौड़ाई लिखते हैं तो लंबाई कितना है? आप लिख सकते हो 3B by 2 और चौड़ाई कितना है? B मतलब यहाँ से हम लोग के equation मिल गया 3B square by 2 equals to 54 तो इस तरफ B square और equals to 54 into 2 by क्या हो जाएगा? 3 इसको हम लोग equate कर सकते हैं कितनी बार? 18 और B की value आप यहाँ पे लिख सकते हो कितना? 6 ठीक है? तो जब चौड़ाई 6 होगा आप बता सकते हो लंबाई कितना होगा? तो चौड़ाई बराबर 6 तो लंबाई बराबर आप लिख सकते हो 3B by 2 मतलब 3, 6, 18 और यह कितना हो जाएगा? 9 तो question में हम लोग को L और B की value मिल गी 6 और 9 आगे आप लोग जैसे देखेंगे इसमें तो इसी में आगे क्या बोला गया? देखिए चार दिवारों पर 10 रुपए प्रती वर्ग मिटर के इसाब से पेपर चिपकाने की कीमत 1720 है तो चार दिवारों का खर्च क्या हो गया? 1720 और उसका जो यहाँ पर आप देखेंगे तो 10 रुपए क्या है? प्रती वर्ग मिटर उसका खर्च है तो हम लोग जब छेतरफल निकालेंगे वो मिल जाएगा लेकिन उसमें भी क्या बोला गया? एक दरवाजा और दो खिड़की आठ वर्ग मिटर की जगा घेडते हैं ठीक है? तो जब इसके लिए हम लोग लिखेंगे तो यह कंडिशन क्या होगा? तो यहाँ पर आप लिख सकते हो चार दिवारों का छेतरफल चार दिवारों का छेतरफल ब्रैकेट में लिख ले रहेंगे खिड़की दरवाजे को छोड़ कर क्योंकि क्लियर रखना खिड़की और दरवाजे जो होगे ठीक है? उन पर आप कागज नहीं लगाओगे अब इनका कोश्ट कितना है जी? तो 1720 और पर मीटर तो 10 है मतलब इनको छोड़ करके उस चार दिवारी का छेतरफल 172 है और इनको सामिल कर दिया जाए तो तो सामिल कर दिया जाए तो चार दिवारों का छेतरफल को हम लोग लिखते हैं दो लंबाई धन चोड़ाई और इन्टो उचाई तो यह 172 उनके भी ना था और उनके लिए जब हम लोग लिखें तो देखो लिखा हुआ है कि 2 खिड़की 8 वर्गेमिटर की जगह घेरते हैं आपको बता दिया एक दर्वाजा और 2 खिड़की तो यहाँ पे क्या हो जाएगा प्लस 8 मतलब इस तरफ हम लोग साल्व करें तो यह 2 इन्टो 9 और 6 पंदरा और इन्टो क्या हो जाएगा h और इक्वल्स टू 180 तो h इक्वल्स टू लिखेंगे तो 180 बाई कितना हो जाएगा 30 और इसको जब आप सॉल्व करोगे तो h आपको मिल जाएगा 6 ठीक है तो यहाँ से आप h इक्वल्स टू भी लिख सकते हैं कितना है 6 हैं तो आपको lbh जब मिलेगा तो आप उसका आंसर जब करेंगे तो देखिए आप बता सकते हैं l की वैल्यू लंबाई की वैल्यू 9 थी ठीक चोड़ाई 6 थी और उसके बाद उचाई भी कितने थी 6 तो इस प्रकार इसका यह सॉल्यूशन होगा ठीक है तो देखो पहले तो आयतन आपको दिया गया मतलब उसके आकार की बात की गई है तो जब आकार की बात की गई है हम लोग आकार को पहले लिख लेते हैं जैसे पहले टंकी की छमता जो है 3X है दूसरे टंकी की छमता 4X और तीसरी टंकी की छमता 5X अब इसमें मिश्रण भरा हुआ है तो मिश्रण भरा हुआ है जो भी किसका दूद और पानी का तो यदि हम लोग यहाँ पे इनके बारे में लिखें तो पहले तो आप मिश्रण को देख लिजेगा ठीक है? तो मिश्रण क्या-क्या होगा मैं उसको यहाँ पे लिख दे रहाँ तो आपको इसमें पहले में लिखा चार अनुपात 1 दूसरे में 3 अनुपात 1 और 5 अनुपात 2 अनुपाती की योग से यदि मैं लिखूं तो इसमें दूद की मात्रा जो होगी देखो 4 अनुपात है नीचे में कुल भागों की संक्या 5 और उपर क्या हो जाएगा जी? तो आप लिख सकते हो 3X इसके लिए मैं लिखूँ तो 3 बटा 4 और यहाँ पे हो जाएगा तो आप लिख सकते हो 4X देखे इसमें यदि मैं लिखूँ तो 5 बटा 7 और यहाँ पे हो जाएगा कितना तो आप लोग लिख सकते हो 5X यह किसकी मात्रा होगी? दूत की यदि मालो मैं पानी की मात्रा लिखूँ तो पानी की मात्रा 1 बटे 5 यहाँ पे 3X यहाँ पे 1 बटे 4 अनुपातिक योग से यह 4X और यहाँ पे अदि हम लोग लिखें तो 2 बटा 7 और यह हो जाएगा कितना? 5X इसको और सरल कर लेते हैं ठीक है इस प्रकार से आपको मिल गया तो जो जो कैंसल हो रहा है कैंसल कर देते हैं ताकि एक विश्चन हम लोग को थोड़ा छोटा मिले यहाँ पे 4 और 4, 4 और 4 कैंसल और बागे कुछ तो हो नहीं रहे ठीक है? यदि हम लोग यहाँ पे कुल दूद की मातरा लिख लें तो L से हम अम लोग कहा जाएगा कितना? 35 ठीक? साथ का मल्टिप्लाई 12 से तो 12 सत्ते 84X प्लस यहाँ पे देखो 3 है तो 35 थी है 105X प्लस 25 है 25 पंचे 125X मतलब ओवरॉल यदि देखा जाए तो हम लोग को मिल जाएगा 230 और 230 और 84 तो 314 X बटा 35 ठीक यह कुछ मिल गया अब पानी की मातरा देख लेते हैं तो पानी की मातरा नीचे फिर से कितना होगा? 35 उपर को हम लोग लिखेंगे तो 3, 3 सत्ते 21X प्लस 1 है मतलब 35 और प्लस 10 तो 10 पंचे कितना? 50 ठीक है इसको हम लोग जब सॉल्व करेंगे तो यह हम लोग को कितना मिल जाएगा? तो 106 X बटा 35 इस प्रकार चौथे बरतन में ठीक है? यदि चौथे बरतन में हम लोग को पूछा जाए Mission तो देखो दोनों में से common क्या क्या है? वो cancel हो जाएंगे तो common क्या क्या होंगे जी? यहां से X by 35, X by 35 तो आपको क्या मिल जाएगा? आप इसको लिख सकते हो तो 314 और ratio कितना हो जाएगा? 106 अब इसको आप solve करोगे तो आपको इसका एक answer मिल जाएगा जैसे हम लोग 2 से कर लेते हैं क्योंकि 2 से ही होगा लग रहे है वहाँ पे तो 2 से क्या होगा? 2 एकम, 2 2 पंचे और 2 सत्य यहाँ पे 2 पंचे और कितना? 2 तिया तो answer हो जाएगा इसका कितना? 157 ratio कितना रहेगा? तो भी आपको दिया गया है 2 पंचे और 7 तो अब इसको आप लोग देखो solve करके देख सकते हैं तो पहले तो 14 और 56 का दिख रहे है तो 14 एकम 14 और 14 चौक क्या होता है जी? 56 यह एक अनुपाद 4 है, cancel यहाँ पे ज़िए हम लोग इनके लिए देखे हैं 15 और 56, किसी से cancel नहीं होगा तो यह भी cancel 16 और 56 दिख रहे है, यदि मैं 4 से cancel करूँ या फिर, ठीक है चलो 4 से करके देखते हैं 8 से कर लेते हैं, 8 दूनी 16 और 8 सत्य 56, यह मिल रहे है 2 अनुपाद 7 और 16 और 56 का अंतर भी कितना होता है? 40, आंसर क्या हो जाएगा? C, देखो फिर लिखा एक मोटर यातरी 150 किलोमेटर की दूरी 50 किलोमेटर ब्रती घंटा की और सत्य चाल से तै करता है और वापस 30 किलोमेटर ब्रती घंटे की चाल से समान दूरी तै करता है उसकी पूरी यात्रा का उसत चाल क्या होगा तो हम लोग समानदूरी के लिए उसत चाल लिखते हैं 2xy तो x के जगह में 50 है और y के जगह में 30 है upon x plus y तो 50 और 30 80 solve करेंगे तो उपर 300 और नीचे कितना 8 अब इसको solve करोगी जी answer मिल जाएगा 37.5 देखो 8-3, 24, 6 बचे का 60 हो गया और 8-7, 4 बचे का 8-5, 4 ठीक है फिर लिखा 2 संख्याओं का योग 25 है उनका महत्तम समापवर्तक और लगुत्तम समापवर्तिय क्रमसा 5 और 120 है तो जैसे ही आपको hca 5 दिया ठीक है उन संख्याओं को आप इसी के terms में लिखो तो एक 5x और दूसरा क्या लिख लिए है जी 5y LCM आपको दिया गया है question क्या according 120 तो इन दोनों का जब हम लोग LCM लिखेंगे तो LCM हम लोग को मिल जाएगा 5xy equals to तो आप लिख सकते हो 120 मतलब xy हम लोग को क्या मिलेगा तो लिख सकते हैं कितना तो 24 मतलब उन दोनों संख्याओं के जदी हम लोग गुणा करें उनके factors को गुणा करें तो 24 आएगा ठीक और वहाँ पी जदी हम लोग उनकी बात करें तो एक 5x होगा और दूसरा 5y इन दोनों का योग क्या होगा जी तो आप निकाल सकते हो 5x प्लस कितना 5y equals to 55 तो यब इसको हम लोग लिखेंगे तो x प्लस y equals to हम लोग को मिल जाएगा 11 यस हमी लेगा अब दीको question में हम लोग जानते हैं कि जब व्यूत्क्रमों का योग आता है इसको ध्यान देजेगा जो sum of recipe protocols आप लिखते हो व्यूत्क्रम का योग तो यही sum of recipe protocols क्या होता है आप लोग जानते हो उपर उनका योग होता है और नीचे आप क्या लिखते हो तो आप इसी को लिखते हो 5x y ठीक है उनका गुड़नफल होता है तो यहाँ पे 5 into 5 हो जाएगा ना या फिर देखो इसको आप सही से लिख लो तो 5x into 5y लिखते हैं ना यह योग होता है और नीचे क्या होता है गुड़नफल तो मैं देखो एक बार 5x plus 5y लिखा और एक बार 5x into 5y उपर से 5 common आ जाएगा आपको मिल जाएगा x plus y नीचे से भी 5 common होगा तो आप लिख सकते हो 5x y 5 5 cancel x plus y की वैल्यू 11 और 5x y की वैल्यू 120 आपका आंसर हो जाएगा कितना तो 11 बटा 120 ठीक यह आपका final answer रहेगा ठीक है next question यदि हम लोग देखें तो अब देखिए आपको फिर भाई ठीक कि चार अलग-अलग विद्यूत्यूप करन प्रत्यक 30 मिनट एक गंटे एक गंटे ठीक एक बटा दो गंटे लिख दिया मतलब देड़ गंटे और एक गंटे 45 मिनट के अंतराल पर क्रमसा सीटी बजाते हैं यदि दोपार 12 बजे सभी एक साथ सीटी बजाएं तो अगली बार एक साथ कितने बजे सीटी बजाएंगे तो देखो इनमें सीटी बजाएंगे वाले कोश्चन जो आये हुए हैं तो या तो पहले सबको आप लोग घंटे में लिख दो या फिर आप इनको किस में लिख दो तो इनको मिनट में लिख दो ये एक बटा दो घंटे होगा ये एक घंटे होगा ये तीन बटा, दो घंटे, इसको एक बटा एक लिख ले रहते हैं, और अगला वाला, तो इसको हम लोग जब लिखेंगे, एक तीन बटा चार होगा, मतलब चार एक हम चार हो, चार तीन, साथ, तो साथ बटा क्या हो जाएगा जी, चार घंटे, तो जब यहाँ पे हम लोग इनका LCM लेते हैं, तो भिन्यों के LCM में आप लिखते हो, अंस का LCM, अपवान क्या होता है, हर का HCF, तो उपर का LCM लेंगे, तो साथ और तीन है, क्या हो जाएगा जी, 21 होगा, और नीचे का HCF लोगे, तो दो, एक, दो, चार, मतलब क्या होगा, एक, मतलब वो सभी एक सा अगले 21 घंटे में City बजाएंगे, अब दिखो, आपके पास कितना है, बारा बजे, एक साथ बजा रही हो, भी कब, दो पहर के, तो हम लोग इस दो पहर के में 12 जोडेंगे, तो ये रात का 12 हो जाएगा, और सेस 9 है, तो उस 9 को जोडेंगे, तो सुबह या प्राता 9 बजे वो एक साथ फिर से City बजाएंगे, लिख सकते हैं, तो उसका आंसर होगा B, ठीक है, इसी संस्थान का विद्यूत बिल, आंसी ग्रूप से नियत, और आंसी ग्रूप से ठीक है, विद्यूत इकाई के खर्ष पर निर्भर था, मतलब देखिए कुछ नियत रासी होती है, जो ठीक है, कितना भी यूनीट हो, वो आपको देना पड़ता है, ठीक, साथ ही, दूसरा जो होता है, कि आप यूनीट पे खपत करते हैं, तो उस पर आपको कुछ अन्य जो उसके Charges है, वो पेक अन्य होते हैं, ठीक है, तो उसी के बारे में Question आया, कि जैसे 540 यूनीट आप ख लागत आती है, तो मतलब यदि हम लोग इस question को solve करें, तो देखिए पहले तो दोनों महिने के लिए हम लोग जो नियत रासी है, नियत चार्ज है उसको निकाल देते हैं, तो इन दोनों के बेच यदि मैं बात करूँ, तो देखो 80 unit जादा खर्च हो रहा है, ठीक किसमें, लोग यहां से निकाल सकते हैं, कि एक unit के लिए कितना खर्च, ठीक वो दे रहा है, तो एक unit का खर्च जो होगा, वो तीन के बराबर हो रहा है, मतलब per unit जो चार्जेस हैं, वो तीन रुपए के हिसाब से लगते हैं, तो देखिए काईदे से क्या लगना चाहिए, तो 540 के यदि मैं 3 लिखूं, ध्यान दीजेगा, 540 के लिए यदि मैं 3 unit से लिखूं खर्च, तो यह हम लोग को 1620 मिलना चाहिए, ठीक है, solve करेंगे, तो 1620 चार्ज आना चाहिए, लेकिन आया कितना देखिए, 1800, मतलब 180 रुपए अधिक, यदि मैं 620 की बात करूं, तो यदि per unit मै 3 रुपए चार्ज दे रहा हूँ, तो यह कितना मिलना चाहिए, तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे, तो यह कितना हो जाएगा, देखो 3 का 0, 3, 2, 6, और 3, 6 का कितना होगा, 18, तो यहाँ पी यह भी कितना मिल गया जी, तो 1860, तो यहाँ भी आप यदि क्लिया कर पाएंगे 180 रुपए नियत चार्ज आपको देना पड़ रहा है, मतलब आगे भी जब 500 इकाई वो खर्च कर रहा है, तो उसके लिए आपको 180 रुपए तो देना ही पड़ेगा, साथ ही यदि 1500 की बात करें, तो पर यूनिट 3 रुपए चार्जेस भी होगे, तो 500 पर 3 यूनिट चार् जो है वो 180 होगा, इस प्रकार कुल खर्च जो होगा वो 1680 हो जाएगा, आप लिख सकते हैं option कौन सा C, यह आपका answer होगा, ठीक, next question के और देखें, तो एक वस्तु का लिखा, X का भाव प्रतिवर्स 40 पैसा बढ़ता है, जबकि वस्तु Y का भाव प्रतिवर्स 15 पैसे करें, देखें, 2001 में है, अब यह X का भाव 14.2 सुन्या, तो इसको हम लोग लिख लेते हैं, और मान लिया जाए, मान के चलते हैं कि T वर्सों में, ठीक है, कितने वर्सों में, T वर्सों में, वो Y से 40 पैसा अधीक होगा, तो इसको हम लोग लिख लिए 0.40 और इंटू कर दि यह T, क्योंकि T वर्सों में, वो अधीक हो जाएगा, अब मानस करते हैं, देखो Y का कितना है, 6.30, आप इसको लिख लिए 6.30, और फिर से, प्लस, इसमें 15 पैसा बढ़ रहा है, तो आप इसको लिख लिए 0.15, यह T, और इक्वल्स टू, इधर हम लोग लिख सकते हैं, 0.40 ठीक है, हम लोग को ऐसा मिल गया, अब दीकि यह माइनस को आप सॉल्व करेंगे, यह ब्रैकेट हटेगा, दोनों माइनस में हो जाएंगे, तो यह माइनस 2.80, और यहाँ पे प्लस, 40 में से 15 घड़ जाएगा, मतलब 0.25, यह T रहेगा, और इक्वल्स टू 0.40, यदि इसको हम लोग सॉल्व करें, यह माइनस से उधर जाने के बाद, प्लस, और T की वैल्यू यहाँ इंटू में है, उधर जाने के बाद, डिवाइड में हो जाएगा, तो T की वैल्यू 2.50, और अपॉन में हो जाएगा, 0.25, इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे, तो हमारे लिए य इस condition को फुल्फिल कर लेगा तो answer इसलिए हम लोग लिखेंगे कितना 2011 ठीक है यह answer हो जाएगा next question है हम लोग देखें तो यहाँ पे points को equate करने पर अधारित था देखिए points के बाद 2 digits हैं यहाँ पे points के बाद 3 digits हैं तो तो हम लोग इसको equate करते हैं तो इस point को हम लोग displace कर देते हैं और यहाँ से कुछ common ले लेते हैं तो जब common लेंगे उपर की values वैसी रहेंगे इसको मैं क्या लिख सकता हूं जी तो 0.06 और into मैं लिख सकता हूं 10 to the power minus 1 और इसकी power 2 स्वेम चीज इनके लिए मैं लिखते चले जाओंगा ठीक है मतलब कहीं न कहीं 10 to the power minus 1 आपको इस bracket में मिल रहा है और minus 1 का multiply 2 से होगा तो minus 2 यही 10 to the power minus 2 ऊपर चले जाएगा और minus 2 ऊपर आने के बाद plus और यह बाकी सारे values आपको उसी format में मिलेंगे जो की question में आप देख पा रहे हो तो 0.47 का square plus 0.79 का 079 का square upon में यह भी उसी format में convert हो चुका 0.06 का square plus 0.47 का square और plus 0.079 का square यह cancel होंगे और 10 का square answer आपको हो जाएगा 100. 8 into 3.75 का square plus 1 और यहाँ पर आदि आप देखोगे तो कितना लिखा हुआ है तो 7.5 का square minus 6.5 तो इसको हम लोग पहले solve कर लेते हैं यह 8 हो जाएगा और यहाँ पर आदि हम लोग लिखे हैं तो 375 बटा 100 ठीक है और इसी का क्या है जे देख लीजे तो square है और plus कितना 1 अपन में 75 by 10 इसका square और minus लिख सकते हैं 65 by 10 यह कुछ इस format में हो जाएगा solve करके आप लोग देखेगा 25 से solve करेंगे तो यह कितना हो जाएगा 1 और यह कितना 7 और यह कितना रहेगा 4 लिख सकते हैं अब इसके बाद इधर को आप solve करेंगे तो 5 से यह 15 बार और 5 से यह 2 बार similar 5 से यह 13 बार और 5 से यह 2 बार मतलब यदि हम लोग इसको equate कर लें तो यह उपर 8 होगा और 17 का square यदि मैं लिखता हूँ तो यहाँ भे कितना हो जाएगा 289 और upon में 16 प्लस 1 upon लिखेंगे तो इधर क्या हो जाएगा 15 का square मतलब 225 upon रहेगा कितना 4 और minus आप लिखोगे 13 by 2 ठीक है आगे हम लोग एदि equate करें तो यह 8 दुनी 16 हो जाएगा मतलब यह हम लोग को मिल जाएगा उपर 291 by 2 नीचे solve करेंगे तो LCM 4 आ जाएगा ठीक है यह 225 और minus 26 हो जाएगा ठीक अब इसको भी आप solve कर सकते हैं तो यह 2 से कितनी बार 2 बार ठीक यह 2 चले जाएगा उ 2 का गुणा 1 से 2 दुनी 18 आठ आठ और 2 दुनी 4 और एक 5 ठीक है कुछ ऐसा मिल जाएगा अब हम लोग यह नीचे देखें तो 225 में से 26 माइनस होगा आप क्या लिखोगे इसको 99 ठीक है मतलब 100 99 हो जाएगा और इसको जब आप solve करोगे तो आपको answer लमसम आना चीए ठीक है तो answer आप लिखोगे कौनसा इन में से कोई ने ठीक solve करके एक बार आप लोग देख लिजेगा अगला देखो एक कार के खाली पेट्रोल टंकी को X प्रकार पेट्रोल लिटर से भरा गया जबकि वह टंकी आधी खाली हुई तो उसे Y प्रकार के पेट्रोल से भरा गया पुन जार है मतलब 100 का 100 प्रतिसत किसका होगा जी? X का यह पहला भाग है टंकी आधी काली होती है तो आधी काली होती है मतलब X कितना हो जाएगा? 50 पर्शन यह उसका दूसरा भाग होगा अब देखो उसमें लिखा है कि जब वह आधी क्ली होई तब Y प्रकार के पेट्रोल से भ 50%, आधी भाग को भर रहे हैं, इसलिए 50%, अब question में फिर बोला गया, कि टंकी फिर जब आधी खाली होती है, तो दिखो X कितना हो जाएगा 25% आधी खाली होने के case पर, क्योंकि आधी यहां पर Y भी खाली होगी न, तो यह क्या हो जाएगा 25%, लेकिन इस बार जो है clear रखना, उ तो X प्रकार के पेट्रोल से भरा गया मतलब 50% खाली हुआ है, तो बाकी जो 50% भरा जा रहा है, वो किसका होगा, X का होगा, मतलब टोटाल यदि हम लोग पर्षेंटेद देखें, तो अब यह वापस कितना हो गया जी, तो आप लिख सकते हो 75%, ठीक, आगे question को आप पढ़ यह 75 से कितना हो जाएगा, तो 37.5, 75 का आधा 37.5, और इसका आधा हो जाएगा 12.5, ठीक, लेकिन यह कौन सा है, Y, तो अब देखो उसमें क्या लिखा, बताइए अब टंकी X में पेट्रोल का प्रतिसत कितना है, तो आप यहाँ से आंसर लिख सकते हो कितना है, 37.5, ठीक है, तो यह फाइनल आपका आंसर होगा, उसमें आप देख सकते हैं, एक आपको दिया है, 37.5, जो कि कौन सा है, B, तो आंसर लिख सकते हैं, B, ठीक, अब देखो उसके बाद एक कुश्चन आपको फिर से दिया गया उसमें, कि 2389 को तीन भागों में इस प्रकार बांटो, कि 2, 3 चार वर्स पशात, उनका मिश्दन समान हो, व्याज की दर साधरन व्याज पर 5 प्रतिसत वार सीखो, तो जब ऐसे कुश्चन को आप बाटते हैं, तो पहले तो इनके लिए आपको समय को क्लियर रखना है, 2, 3 और 4 हैं, एक दर कितना है, 5 है, तो आप लोग जब इसके होगे, आगे चल करके, तो ये एक्वेशन कुछ ऐसे हो जाएंगे, कौन सी रासी को बाटना है, तो आप उसको पहले लिख करके रखे रहो, 2, 3, 7, 9, पहला मूलधन X, दूसरा मूलधन Y, तीसरा मूलधन Z, दूनों के लिए दर के बात करूँ, तीनों के लिए दर की, तो तीनों दर कितना हो जाएगा जी, पांच, पांच और कितना पांच, यदि हम लोग बात करें यहाँ पे X, Y और Z के, तो X के लिए यदि हम लोग समय लिखें तो 2 वर्स है, Y के लिए लिखें तो 3 वर्स है, और Z के लिए लिखें तो 4 वर्स है, लिख सकते हैं, अब दिको य 20z by 100, ठीक है, इनको जब हम लोग लिखेंगे, मिश्रदन अमांट के रूप में, तो ये 110x बटा 100, ये 115y बटा 100, और ये 120z बटा 100, तीनों में 100, 100, 100 common है, ये तीनों आपस में समान है, बोला गया question में, आगे आप देखें, तो सब 5 से cancel हो जाएगा, 5 से cancel करेंगे, देखो य 24, ठीक है, इसको हम लोग cancel करेंगे, तो 23, और इसको cancel करेंगे, तो 24, ठीक, अब इसके बाद हम लोग x, y, z का ratio लिख सकते हैं, तो x, y, z का ratio यदि हम लोग लिखें, आप लोग लिखो 23, 24, मिल जाएगा 552, दूसरा ratio हो जाएगा 22, अब उसको लिख सकते हैं, 528, और तीसर आपको मिल जाएगा, 23, गुडित, 22, 506, ठीक है, तो जब इसको आप लोग लिखें, अब इनके लिए आप अनुपाद बता दूँ, तो जब इन तीनों का हम लोग अनुपाद देखें, 552, 528 और 506, देखें, उसमें कौन सा पूछा गया है, तो कौन सा पूछा गया है, प्रथम भाग, तो प्रथम भाग जब हम लोग लिखेंगे यहाँ पे, 552, अब उसके बाद 552, प्लस 528, प्लस 506, तो यह आपको मिल जाएगा, 1586, ठीक है, इन टू, आप यहाँ पे लिखोगे कितना, कौन सी रासी को बांटना है, तो 2379, 28 रूप है, एक बार आप क्रॉस शेक करके देखेंगे, तो आंसर आपको क्या मिल जाएगा इसका, आप लिख सकते हो, 828 रूप है, ठीक, देख लेजिए, कौन सा विकल्प होगा, तो कौन सा विकल्प होगा, विकल्प B, ठीक है, अब उसके बाद देखो, एक क्वेश्चन है, कि वह समय, वर्सों में ग्याद किजिए, जिसमें मूलधन 20% चगरिद्धी व्याज की दर से, दोगुने से अधिक हो जाए, ठीक है, तो दोगुने से अधिक वाला कुश्चन है, अब यहाँ पर पहले तो मिश्दन को लिख लेना, यह मूलधन रहेगा, 1 प्लस R की वैल्यू 20 बाई हंड्रेट और इसके पावर N लिखते है ठीक, तो अभी हम लोग को इक्वल नहीं बोला है, हम लोग को दोगुने से अधिक बोला है, मतलब मिश्दन जो होगा, तो यहाँ पर यह लेस्टेन हो जाएगा और यह बड़ी होगी, तो यहाँ पर 2P आप लोग लिख ले रहेना, अब चेक कर लेना, दोगुना से कब अ समलोग, मालो हम लोग 2 लिखते हैं, तो 2 मतलब क्या होगा, जी 36 by 25, देखो अभी भी दोगुने से अधिक नहीं मिला है, ठीक है, 25 का अभी भी कितना है, आप लोग एक ही बार पढ़ सकते हो टेबल, थर्ड टाइम आप पढ़ोगे तो 6 का 216 होता है, और 5 का 125, देखो अभ यह हो चुका है, दोगुना से अधिक, क्योंकि 625 दूनी हम लोग लिखेंगे, तो 1250 होता है, इसलिए N की वैल्यू क्या होगी, 4, तो 2021 में पूछे गए प्रशनों का विश्लेशन कुछ इस परकार से था, अभी भी अधि आपको किसी भी प्रशनों में कोई डाउट होता ह तो कमेंट के मादियम से आब हमसे पूछ सकते हैं, तब तक के लिए चलिए थैंकियू, धन्यवाद